हेलो, स्वागत है आपका फिर से मेरे चैनल पर। तो आज की क्लास में हमें स्टार्ट करना था trading account का न्यूमेरिकल पोर्शन। तो आज हम लोग इस video में trading account के न्यूमेरिकल क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे फटाफट से समझते हैं। तो देखिए क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, prepare trading account for the year ended, यानी कि हमें प्रिपेयर करना है trading account, वो भी ईयर के एंड में, और वो भी कौन सा ईयर है, 31 मार्च 2018, फ्रॉम the following balances. तो कुछ कुछ बैलेंसेस गिवन है, ठीक। तो देखिए अब जैसे बैलेंसेस यहाँ पे बहुत सारे गिवन है, स्टॉक है, वेजेस है, सेल्स है, रिटर्न आउटवर्ड है, फ्रेट है, परचेस है, कैरेज इनवर्ड, रिटर्न आउटवर्ड, और साथ ही साथ एक लास्ट में गिवन है क्लोजिंग स्टॉक। तो याद रखना, या तो क्वेश्चन आपको इस फॉर्म में मिलेगा या फिर आपको एक ट्रायल बैलेंस गिवन होगा, और उस ट्रायल बैलेंस में से आपको कुछ नाम छांटने होंगे और वो कहाँ लिखने होंगे, जा करके trading account में लिखने होंगे। अच्छा, तो कौन समझते हैं इस सबको एक क्वेश्चन सॉल्व करते करते। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या बनाना है, सबसे पहले हमें बनाना है एक trading account. तो trading account देखिए कैसे बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे trading account और फिर लिखेंगे यहाँ पे फॉर the year ended, यानी कि कौन से ईयर के एंड में बना रहे हैं, हमें ये भी तो जानना होगा ना आखिर। तो यहाँ पे लिखते हैं 31/3/2018, जबकि डेट गिवन होगी, ठीक। फिर इसकी दो साइड्स होती हैं, एक होती है डेबिट साइड और एक होती है क्रेडिट वाली साइड, ठीक। और इसका फॉर्मेट बहुत ही सिंपल है, ज़्यादा कुछ है नहीं इसके फॉर्मेट में। तो देखिए सबसे पहला आ जाएगा क्या चीज़, एक आ जाएगा पर्टिकुलर्स और एक आ जाएगा क्या अमाउंट, फिर एक आ जाएगा पर्टिकुलर्स और एक आ जाएगा अमाउंट। अब आपको जितने भी टाइप के बैलेंस गिवन होंगे ना, उनमें से आपको क्या करना है, उनमें से आपको बस डायरेक्ट एक्सपेंस को छांटना है। अच्छा, डायरेक्ट एक्सपेंस क्या होते हैं, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि डायरेक्ट एक्सपेंस वो एक्सपेंस होते हैं जो कि प्रोडक्शन पे डायरेक्ट इन्वॉल्व होते हैं, ठीक। तो उसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दिखाए थे। तो देखिए अब आपको ट्रायल बैलेंस या फिर कुछ ऐसे बैलेंसेस गिवन होंगे जैसे क्वेश्चन में अभी है, तो आपको उनमें से क्या करना होगा, फटाफट से पोस्टिंग करते जानी होगी trading account के अंदर, तो ठीक। तो देखिए सबसे पहला अगर हम लोग बात करें trading account के अंदर, तो ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक भी एक डायरेक्ट एक्सपेंस के अंदर आ जाता है, क्योंकि ये डायरेक्ट ही हमारा प्रोडक्शन से है ना, क्योंकि पिछले साल का बैलेंस बचा हुआ था तो वो इस साल आ गया हमारा, ठीक। तो सबसे पहला क्या आ जाएगा, ओपनिंग स्टॉक। और ओपनिंग स्टॉक कितने रुपए का है जी, 1 लाख रुपए का है। फिर उसके बाद देखिए, उसके बाद एक आ जाता है इसी के नीचे टू परचेज, ठीक। trading account की शुरुआत अक्सर इसी टाइप से ही होती है, टू परचेज। कितने का परचेज है, देखिए 10 लाख का परचेज है, ठीक। अब एक चीज हमेशा ध्यान में रखना, जब परचेज गिवन हो तो आपको ढूंढना होता है क्या इसके अंदर परचेस रिटर्न गिवन है, तो ढूंढे फटाफट से। तो देखिए परचेस रिटर्न आपको या तो परचेस रिटर्न के नाम से मिलने वाला है या फिर आपको वो रिटर्न आउटवर्ड के नाम से मिलने वाला है। तो देखिए रिटर्न आउटवर्ड के नाम से मिल गया, और इसका बैलेंस ना हमेशा परचेस से ना रिवर्स होने वाला है। परचेस का हमेशा डेबिट बैलेंस होता है और परचेस रिटर्न का हमेशा क्रेडिट बैलेंस होता है। ठीक, तो जब भी आप यहाँ पे लिख देंगे परचेज रिटर्न या फिर लिख देंगे रिटर्न आउटवर्ड, तो आपको उसको परचेस में से माइनस करना होगा। और ये कितने का है जी, अस्सी हज़ार रुपये का है। तो अब आपको फिर नेट बैलेंस यहाँ पर लिखना होगा नौ लाख बीस हज़ार रुपये। ठीक, ये आपको परचेस में से परचेस रिटर्न पहले ही माइनस करके मिला होता है, वो मिलेगा नेट परचेस के नाम से। ठीक, और फिर क्रेडिट साइड की अक्सर शुरुआत होती है कैसे, बाय सेल्स अकाउंट। ठीक, तो देखिए सेल्स का बैलेंस कितना है जी, पंद्रह लाख पचास हज़ार है, तो आप क्रेडिट साइड में लिख देंगे। ठीक है, फॉर्मेट में अक्सर ऐसे ही शुरुआत होती है Trading Account में। और जैसे हमने परचेस में से परचेस रिटर्न माइनस करा था, ऐसे ही सेल्स में से सेल्स रिटर्न माइनस करेंगे। ठीक, और सेल्स रिटर्न का एक दूसरा नाम होता है क्या जी, रिटर्न इनवर्ड। और ये कितने रुपए का है, ये है जी पचास हज़ार रुपये का है। ठीक, तो इसको अगर हम लोग माइनस कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कितना, पंद्रह लाख रुपए। ठीक, अब फटाफट से डायरेक्ट एक्सपेंसेस ढूंढेंगे जो कि फैक्ट्री लेवल पर लगा हो। तो देखिए वेजेस, वेजेस एक डायरेक्ट एक्सपेंस है क्योंकि ये मजदूरी है, और मजदूरी किसको दी जाती है भाई, मजदूर को दी जाती है जो कहीं फैक्ट्री वगैरह में काम करता है। ठीक, इसलिए ये कहाँ पर आएगा, यह Trading Account के अंदर आएगा हमेशा। ठीक, वेजेस कितने रुपए का है जी, पचास हज़ार रुपये का है। ठीक, अब देखिए रिटर्न आउटवर्ड हमने लिख दिया है फ्रेट। अब ये फ्रेट क्या होता है, देखिए फ्रेट कई बारी होता क्या है, जब हम लोग सामान कहीं से मंगाते हैं ना दुकान में, तो हम जब वो सामान आता है तो हमें कुछ किराया भी तो देना पड़ता है भाई, सामान इतना सारा आया था, टेंपो वगैरह का किराया ऐसा देना पड़ता है ना, उसी को बोलते हैं क्या चीज़, फ्रेट। और ये भी डायरेक्ट एक्सपेंस होता है क्योंकि ये सामान आप मंगा रहे हैं किस लिए, प्रोडक्शन करने के लिए ना, तो डायरेक्ट प्रोडक्शन पे इन्वॉल्व है, इसीलिए यहाँ पे फ्रेट भी आ जाएगा। ठीक, तो देखिए कितने रुपए का आ जाएगा जी, पाँच हज़ार रुपये का आ जाएगा। ठीक, फिर अब देखिए परचेज हो गया, कैरेज इनवर्ड। अब ये क्या होता है, देखिए अभी जैसे मैंने फ्रेट बोला ना, इसी तरीके से फ्रेट, कैरेज और कार्टेज, ये तीनों होता है सामान को मंगाते टाइम जो भी खर्चा होता है। ठीक, तो देखिए यहाँ पे कई बार वर्ड यूज होता है, मैं आपको देखिए यहाँ पे समझा देता हूँ। देखिए फ्रेट, कैरेज और कार्टेज, ये तीनों का मतलब सेम ही होता है। जब भी आप सामान की डिलीवरी लेते हैं ना, तो आपको उसकी कुछ पेमेंट करनी होती है किराया वगैरह की। जैसे अगर सामान ज़्यादातर टेंपो से आया तो उसका किराया वगैरह देना पड़ता है ना। तो ये दो पार्ट्स में होता है, एक होता है क्या, इनवर्ड और एक होता है आउटवर्ड। ठीक, अब ये इनवर्ड और आउटवर्ड क्या होता है? देखिए, जब भी आप सामान को मंगाएंगे अपने दुकान में, अपने फैक्ट्री के अंदर प्रोडक्शन के लिए, तो वहाँ पे वर्ड होगा यूज इनवर्ड। और जब भी आप सामान को बेचेंगे कस्टमर के घर के पास, कस्टमर को, तो वहाँ पे यूज होता है आउटवर्ड। अब इनमें से देखिए, ये सामान को फैक्ट्री के अंदर मंगाने का खर्चा है, तो इसीलिए ये डायरेक्ट एक्सपेंस होगा। और ये तो कस्टमर को हम बेच रहे हैं ना, तो ये तो प्रोडक्शन का पार्ट नहीं है, ये सेलिंग का पार्ट है बल्कि, ठीक, तो ये प्रोडक्शन का पार्ट है। तो इनवर्ड हमेशा कहाँ मिलेगा आपको? Trading account के अंदर। ये क्लियर हुआ? टू कैरेज इनवर्ड कितने रुपए का था जी? देखिए, कैरेज इनवर्ड था आपका दस हजार रुपये का था। क्लियर हुआ? अब देखिए, इसके बाद क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक आपको ना हमेशा ये ट्रायल बैलेंस या फिर बाकी जितने भी एडजस्टमेंट है ना उनसे अलग मिलेगा। ठीक, देखिए फिर यहाँ पे ये क्रेडिट साइड में आ जाता है क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक कितने रुपए का था जी? ये था आपके दो लाख रुपए का। ठीक, अभी तक हम लोगों ने बेसिक प्रॉब्लम को पकड़ा है, जो फॉर्मेट मैंने आपको समझाया था ना पिछले क्लासेस में, ये बस उसी में का ही है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन। ठीक, तो हम लोगों ने अब सारी एडजस्टमेंट लिख दी है। इसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद हम लोग देखेंगे क्या हमारा प्रॉफिट हो रहा है या फिर हमारी इनकम हो रही है। ठीक, तो देखिए ये वाली साइड जो होती है ना, डेबिट वाली साइड, ये एक्सपेंस होती है, और ये जो क्रेडिट वाली साइड होती है ना, ये इनकम वाली साइड होती है। ठीक, तो अब इसका टोटल करेंगे, तो देखिए इस साइड का अगर हम टोटल करें ना, इनकम वाली साइड का आ रहा है सत्रह लाख रुपए। ठीक, तो ये हमने लिख दिया, लिख दिया सत्रह लाख रुपए। ठीक, फिर इसमें से फटाफट से एक्सपेंसेस जितने भी थे ना उसको माइनस कर देंगे, और माइनस करने के बाद ये आपका कितना आ जाएगा जी, ये आपका आ जाएगा छः लाख पंद्रह हजार। ठीक, और इस छः लाख पंद्रह हजार को हम क्या बोलेंगे भाई, हमारी इनकम ज़्यादा थी और हमारे एक्सपेंसेस कम थे। वो भी कौन सी इनकम और कौन से एक्सपेंसेस भाई, डायरेक्ट इनकम और डायरेक्ट एक्सपेंसेस। और ये तो हमेशा फैक्ट्री लेवल पर होता है, तो जो फैक्ट्री लेवल पर जो प्रॉफिट निकलेगा ना, उसको हम लोग बोलते हैं ग्रॉस प्रॉफिट। ठीक, ये तो था एकदम बेसिक प्रॉब्लम। अगर ये इस साइड निकला होता तो ये ग्रॉस लॉस होता। ठीक, तो मैं फटाफट से इसको एक बार ही और समझा देता हूँ। देखिए Trading Account, जब भी आप Trading Account बनाएंगे या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाएंगे या बैलेंस शीट बनाएंगे, तो आपको ट्रायल बैलेंस गिवन होगा या फिर कुछ एडजस्टमेंट गिवन होंगी और उनके बैलेंसेस गिवन होंगे। ठीक, तो आपको क्या करना होगा, फटाफट से जो भी ट्रायल बैलेंस या फिर जो भी बैलेंसेस गिवन होंगे उनमें से अब बस आपको छांटना है कि कौन सा ट्रेडिंग में जाएगा, कौन सा प्रॉफिट एंड लॉस और कौन सा बैलेंस शीट में। तो याद रखना Trading Account के अंदर कौन सा जाएगा, जो कि आपके फैक्ट्री लेवल पर होने वाले हैं, जो आप सामान को दुकान में बनाने तक के खर्चे होंगे वही सिर्फ और सिर्फ Trading Account में जाएंगे। जैसा ओपनिंग स्टॉक, ये कौन सा स्टॉक होता है, जो कि आपने पिछले साल कुछ स्टॉक खरीदा होगा, वो बच गया होगा थोड़ा सा, तो इस साल वो ओपनिंग हो गया होगा, तो ये तो डायरेक्ट ही प्रोडक्शन पे अब लग जाएगा ना, ठीक। फिर आपने कुछ परचेज करा होगा रॉ मटेरियल, तो परचेज करा है किस लिए भाई, प्रोडक्ट बनाने के लिए करा है, तो ये तो है ही डायरेक्ट एक्सपेंसेस। और कुछ वापस चला गया होगा तो इसको यहाँ से माइनस कर देते हैं, ठीक। वेजेस, और आपने कुछ मजदूर लगा रखे थे काम पे कि प्रोडक्ट बनाओ और पैसा लेकर जाओ, और उसको बोलते हैं क्या चीज़, वेजेस, कि भाई आपने कुछ लेबर बन लगा रखे थे वर्क करने के लिए, आपने उनको कुछ पैसा दिया, तो भाई लेबर तो फैक्ट्री के अंदर डायरेक्टली प्रोडक्ट में हेल्प कर रहे हैं ना, तो इसीलिए ये डायरेक्ट एक्सपेंस है। और फिर ये फ्रेट, अभी मैंने आपको समझाया फ्रेट, कैरेज, कार्टेज, ये सब, ठीक। फिर ऐसे ही करके ये सब था, ठीक। I hope आपको ये समझ आया होगा, कंप्लीट है।